जोश हेजलवुड जब जोश में रहते हैं तो बल्ले बाजों के होश थोड़ा सा उड़ जाते हैं चलिए आज ज़रा एक ऐसे गेंदबाज की बात करते हैं जिससे मुझे लगता है कि मिचल स्टाक आपको डराएंगे आपको आउट करेंगे जोश हेजलवुड इन से थोड़ा बचके रहना होगे इनकी बड़ी खासियत कई बड़ी चीज़े इनके पक्ष में है थोड़ी एक तो मगरा की आद दिलाते हैं बिल्कुल जब गेंद बजी करते हैं तो एक दम लिग इस스ंस के बिल्कुल पैस से करते हैं और स्टंस के पर से जिदबज़ ऐस tenth लाहिं के मिलते के लिए के बिलकुल पास से करते हैं और से फीदा ses करें अगर ऑफ करें तो पिर तो वह अगर नहीं नहीं है अगर गेने को सकते हैं अगर बलेस्ट अंदर बीच ऑ पहर बीशे सकती है और उनकी ऑक क क्रेसी इसनी बअगा इस फीब्र फिड्ब顫 रखते हैं और यद्ध आं foreign इन से मुझे लगता है कि सबसे ज़्यादा बच के रही है, सबसे ज़्यादा संभल के रही है, खास तोर से पित्वी शौ या फिर केल राहूल, क्योंकि नई गेंस से आपको बहुत परेशान करेंगे, तो अब इनको खेलने का तरीका क्या है, थोड़ा सा तो आपको भागे क बहुत पास खेलिए, शरीर के पास खेलिए बल्ला फेंकिये मत, इनकी तरफ अगर आपने बल्ला फेंका ना, तो फिर वो एज़ेज लगने के चांसे बहुत ज़्यादा बन जाएंगे, और थोड़ा सा पेशेंस रखेंगे, गेंद को पुराने होने दीजिए, जस्वेद जब सामने जॉश हिजलवोड होना, तो फिर बहुत ज़्यादा पैंतरे आपके चलते नहीं है, आपको थोड़ा पेशेंस रखना पड़ता है, धैरे के साथ खेलना पड़ता है, तो वो रणनीती के साथ, गेम प्लान के साथ उतरना होगा भारतीय ओपनर्स के.